हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव एंड पिछले वीडियो में अपन ने क्या किया था, अपन ने क्लीन अप किया था, अपन ने जो भी इंफ्रा बनाया था वो सारा का सारा डिलीट कर दिया था। इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ये फ्लो लॉग क्या है। ये आपको बहुत सारी जगह पे देखने को मिल जाएगा। सो इन सिंपल वर्ड मैं अगर आपको बताऊं तो आपको ये अलग-अलग जगह देखने को मिलेगा, लाइक VPC पे देखने को मिलेगा, सबनेट पे देखने को मिलेगा, सबनेट के बाद में इंस्टेंसेस पे देखने को मिलेगा। और इसका यूज़ क्या है कि अगर आपने V P C S, V P C पे ये सेटअप किया है फ्लो लॉग, तो ये ये बता रहा है कि भाई आपके VPC पे कौन-कौन से पैकेट आए, कौन-कौन से एक्सेप्ट हुए, कौन-कौन से रिजेक्ट हुए, उनका अगर आपको लॉगिंग चाहिए, आपको उनके लॉग चाहिए तो आपको ये फ्लो लॉग यूज़ करना है। सो, यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि मेरे को अगर सपोज मॉनिटर करना है कि मेरे को जो VPC पे जितने भी पैकेट्स आ रहे हैं, VPC पे किस आईपी एड्रेस से रिक्वेस्ट आ रही है, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन अगर मेरे को चाहिए तो मैं फ्लो लॉग यूज़ कर सकता हूँ। और इसका सिर्फ सबसे अच्छा यूज़ केस है जब आपको प्रॉब्लम्स आती हैं, आप कोई इंस्टेंस एक्सेस करने का ट्राई कर रहे हैं, आपका इंस्टेंस एक्सेस नहीं हो रहा, आप कोई भी इंस्टेंस को लाइक आपने वेब सर्वर चला दिया आपके इंस्टेंस पे और आप उसको एक्सेस ही नहीं कर पा रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा है प्रॉब्लम कहाँ है, आपके पैकेट्स कहाँ तक आए और कहाँ तक पहुँचे, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगी। तो आपको याद है मैंने थोड़ी देर पहले जब लास्ट वीडियो में जब डिलीट किया था मैंने ट्रांजिट गेटवे, तब मैंने आपको बोला था कि आप ये फ्लो लॉग देखना, इसको याद रखना। तो वैसे ही ये आपको फ्लो लॉग VPC में है, तो अगर VPC का ट्रैफिक आपको देखना है तो क्रिएट फ्लो लॉग पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको लिख देना है जैसे सपोज एस थ्री बकेट, तो मेरे जो VPC का जो भी लॉग्स आएंगे मैं उसको एस थ्री बकेट में रखने वाला हूँ, ठीक है। और आपको फिल्टर करना है कि आपको कौन-कौन से लॉग रखने हैं, तो मेरे को सारे के सारे रखने हैं। सपोज आपको चाहिए कितने देर का चाहिए एग्रीगेशन टाइम, तो एक मिनट में ज़्यादा आएंगे, दस मिनट में कम आएंगे, तो ये आप आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से रख सकते हैं, ठीक है। मैं दस मिनट छोड़ देता हूँ क्योंकि मैं क्रिएट नहीं करने वाला, केवल आपको बताने वाला हूँ। सेंड टू एस थ्री बकेट। अब देखो एस थ्री के अलावा आप ये लॉग्स कहाँ कहाँ पे सेंड कर सकते हो, आप यहाँ पे देख सकते हो। क्लाउड वॉच पे सेंड कर सकते हो, किनेसिस पे सेंड कर सकते हो, राइट। और अगर दूसरे अकाउंट में तो वहाँ पे सेंड कर सकते हो। बट फॉर सिंप्लिसिटी मैं एस थ्री पे ही डाल रहा हूँ। क्लाउड वॉच पे मैं ये चीज़ आपको बाद में बता दूंगा क्योंकि क्लाउड वॉच मैंने अभी तक आपको बताया नहीं है। तो अगर अभी मैं ये सिलेक्ट करता हूँ तो नीचे और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मांगेगा, तो मैं उस चीज़ में ना पढ़ के मैं यहाँ पे केवल एस थ्री का बता देता हूँ। तो एस थ्री के बारे में आपको पता है, याद है अपने एस थ्री के लोग जब एस थ्री बकेट के अंदर स्टोर किए थे तो लगभग अब आप देखोगे तो आपको वही सेटिंग दिखेगी यहाँ पे। अब आपको आपके एस थ्री बकेट का ए आर एन डाल देना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में आपको लॉग फॉर्मेट, आपके एस थ्री बकेट में जब आपके लॉग्स जाएंगे तो वो किस फॉर्मेट में जाएंगे, बाय डिफॉल्ट वो इस फॉर्मेट में जाएंगे, बट आप चाहो तो चेंज करके डाल सकते हो।
लॉग फाइल फॉर्मेट जो रहेगा वो टेक्स्ट फाइल रहेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है पार्टीशन लॉग बाय टाइम, तो आप यहाँ पे एक घंटा सेलेक्ट कर सकते हो अगर आपके बहुत सारे लॉग्स जनरेट हो रहे हैं तो, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सेलेक्ट करके क्रिएट फ्लो लॉग पे क्लिक करोगे तो आपके जो लॉग्स हैं वो जाना जाके स्टोर होना स्टार्ट हो जाएंगे एस थ्री बकेट के ऊपर। पहली चीज़। अब आप यहाँ पे ना, अब आपको ऐसा चाहिए कि आपके जो लॉग्स हैं वो एस थ्री बकेट पे भी जाएं, क्लाउड वॉच पे भी जाएं एंड किनेसिस पे भी जाएं। तो अब आप क्या कर सकते हो, वापस से आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ पे जाना है, या फिर आप डायरेक्टली यहाँ पे फ्लो, फ्लो लॉग पे जाओ और आप मल्टीपल फ्लो लॉग्स क्रिएट कर सकते हो। पहली चीज़ ये कि आप VPC के अंदर ये चीज़ कर सकते हो। सेम यही चीज़ आप सबनेट के लिए कर सकते हो। मैंने सबनेट सेलेक्ट किया एंड अब सपोज मेरे को इस ये वाला जो सबनेट है एंड यहाँ पे जाता हूँ एंड ये देखिए फ्लो लॉग, एंड अब यहाँ पे भी सेम वही क्रिएट फ्लो लॉग कर सकता हूँ मैं, सारा का सारा इन्फॉर्मेशन सेम है। उसके बाद में एक चीज़ और, अगर आप देखिए आपको आपका जो एक ई सी टू इंस्टेंस है, ठीक है, एंड यहाँ पे केवल एक ई सी टू इंस्टेंस है जो अभी के केस में रनिंग है, पता नहीं बाहर ये दो क्यों बता रहा था, शायद पेज रिफ्रेश नहीं था इसलिए। तो यहाँ पे आपने ये इंस्टेंस सेलेक्ट किया, इस इंस्टेंस को सिलेक्ट करने के बाद में आप इसके नेटवर्किंग में जाओ एंड यहाँ पे आप देखिए ये जो यूँ मान के चलिए कि मैं अगर आपको ये जो ई एन आई है ये क्या होता है, तो सबसे सिंपल टर्म में बोलूँगा ये जो अपना आपका नेटवर्क इंटरफेस होता है, आप इसको ये मान लीजिए, लाइक आप यूँ मान लीजिए आपका लैपटॉप है और उसको आप वायर के थ्रू जो इंटरनेट प्रोवाइड करते हैं ये वो वायर है। तो मैं अगर यहाँ पे इस पर क्लिक करूँ तो अब आप देखिए यहाँ पे भी वापस वही फ्लो लॉग का ऑप्शन आ गया है एंड आप यहाँ पे भी फ्लो लॉग क्रिएट कर सकते हैं। तो जहाँ जहाँ पे भी आए आप वहाँ पे फ्लो लॉग क्रिएट कर सकते हैं, आप एस थ्री बकेट पे या जो भी जहाँ पे भी आपको लॉग चाहिए आप वहाँ पे मंगवा सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है आपको एस थ्री को लेके, बिकॉज वो सर्विस ऐसी है जो मैं पहले आप लोगों को एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है। तो ये छोटी सी चीज़ थी VPC flow log के बारे में जो मुझे आप लोगों को बतानी थी। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।